So hello guys welcome back to our channel team shield official. और um, आज हम लोग फिर से आ चुके हैं एक नई वीडियो के साथ। आज है आज कितना डेट कितना है आज? डेट छः तारीख और आज हमारा चौथा वीक है तो अट्ठाईस उनतीसवां मैच है और आज हर दिन की तरह आज नए वीडियो लेके आ चुके हैं। तो अगर वीडियो देख रहे हो तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना और शेयर करना दोस्तों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फ़्लाइट फ़्लाइट पाथ देख लेते हैं। फ़्लाइट पाथ काफ़ी कॉर्नर होके आज जा रहा है, लिपोवका होके मिलिट्री बेस तक फ़्लाइट पाथ जा रहा है। तो इधर काफ़ी भसड़ मचने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। कितना टीम है हमारे आज? ट्वेंटी टू टीम है। तो देखते हैं इधर प्लेयर्स उतरना शुरू हो चुका है। अर्ली जंप कर चुके हैं हमारे team number three S K Munna भाई की टीम। और बाकी प्लेयर्स किधर है देखना, थोड़ा देखेंगे हम लोग, ध्यान देंगे थोड़ा उस तरफ। और टीम नंबर थ्री जा रही है यासना पोलियाना की तरफ। और team sixty four bit Odin team number one ये आ चुके हैं लिपोवका पे। लिपोवका पे शायद दूसरी कोई स्क्वाड जा नहीं रही है, नहीं लिपोवका पे कोई गया नहीं है, ये अकेला लिपोवका पे राज करेंगे। ग्लॉक की टीम जा रही है नोवो रेपनॉय की तरफ और टीम सेवन जा रही है शायद रोजोक पोचिन की तरफ। और टीम नंबर ट्वेंटी वन हमारे दीप डिकाडो की टीम किधर जा रही है थोड़ा देखना पड़ेगा। दीप डिकाडो की टीम जा रही है यासना पोलियाना की तरफ और यासना पोलियाना पे उनका शायद फाइट होगा किसी के साथ। हाँ टीम नंबर थर्टीन है इनके साथ, टीम नंबर थ्री भी है, तो काफ़ी फाइट्स देखने को मिल जाएगा हम लोगों को। तो काफ़ी अच्छा न्यूज़ है। और मिलिट्री बेस गई है एज ऑलवेज हमारी हंटर किंग की टीम। और नहीं, हंटर किंग की टीम टीम नंबर ट्वेंटी किधर गई है थोड़ा देखना पड़ेगा हम लोगों को। नहीं टीम नंबर थ्री तो टीम ट्वेंटी थोड़ा स्प्लिटेड ड्रॉप ले रही है। मिल्टा पावर गई है team number four, shield virus की टीम है मैंशन पे। और जॉर्डन ओंडर अपने लिए पहले व्हीकल ढूंढ रहे हैं। डब्ल्यू डी स्वरूप है। हंटर किंग किधर है? हंटर किंग ये बंदा किधर है ढूंढना पड़ेगा इसको। स्नो हमारे हंटर किंग को लेजेंडरी हॉट और हंटर किंग गाड़ी लेके जा रहे हैं आज मिलिट्री बेस पे ड्रॉप चेंज कर लिया। और इधर जोन देख रहे हैं काफ़ी मतलब ERANGEL परफेक्ट ERANGEL टाइप का जोन बनाया। और हार्ट डिवाइन यहाँ पे पहला नॉक निकालते हुए मैं इसका बी आर रशीद को नॉक फिनिश कर देंगे इधर। हार्ट डिवाइन टीम नंबर फोर के मुन्ना के टीम के हार्ट डिवाइन। तो चलिए हार्ट डिवाइन के पास अमृत स्कारल के द्वारा पहला नौ भाई ए दिखा दिया था, बहुत ही गलत था वो इधर। और ए के द्वारा एक किल सॉरी कास्कल के तो डब्ल्यू एल और इमरान की टीम के साथ फाइट करते हुए डब्ल्यू एल डाकू, इधर ब्लैक सोल हमारे काला भाई की टीम, इनको अभी तक गन वन मिला नहीं लेकिन अमृत आके तबाही शुरू कर चुके हैं। और W L M G Ultron और अमृत डब्ल्यू एल डाकू है इनके साथ। अमृत के ऊपर शॉट्स ले रहे हैं, अमृत को 50 एचपी कर दिया इधर डब्ल्यू एल डाकू ने इधर अमृत 50 एचपी बचे हुए हैं। क्या यहाँ पे अमृत का नॉक निकाल, थोड़ा साइड से घेरना चाहेंगे इनको, एक ही प्लेयर है, आराम से सुपर हॉट फायर इधर उत्कर्ष किंग को डाउन कर चुके हैं, मोलोट ए मोलोटोव अपने ऊपर मोलोटोव डाल चुके हैं, ये थोड़ा के लिए बच गए इधर, लेकिन अमृत यहाँ पे रश करते उनको पता है शायद डैमेज पड़ा है, लेकिन डैमेज तो पड़ा नहीं, अमृत आ चुके हैं इधर, इन पे शॉट्स लेते हुए अमृत अमृत के पास एक स्कारल है, इनके दूसरे प्लेयर्स भी आते हुए अमृत अमृत को इधर फिनिश कर देगा W L M G Ultron के द्वारा। इसके साथ अमृत यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएँगे और जॉर्डन वंडर की टीम किधर जा रही है देखना पड़ेगा हम लोगों को। ये लोग काफ़ी आज थोड़ा अलग स्ट्रेटेजी लेके शायद आए हैं, गटका साइड लूटने का कोशिश और रुइंस के साइड पे गया है हमारे team number fourteen, team Nexus. Team number four के पास थोड़ा ध्यान देंगे। Team number four, team number four किधर गई है भाई? मिल्टा पर गोस्ट एंडी एक्सेम्पलर एक्सेस को डाउन कर चुके हैं इधर। Ghost Andy, ghost I N D, ghost I N D, team number fifteen है मैं भी, हाँ जी गोस्ट I N D. इनका फाइट चल रहा है मिल्टा पे, टीम नंबर सिक्स है इनके साथ, team number six Rishikesh Singh, Soul Ivan और एक्स एम एक्स बेम्बलर एक्स एक्स, इनको अभी रिवाइवल चाहिए होगा और यहाँ पे इनको फिनिश कर देंगे हमारे गोस्ट I N D के एस के। और ऋषिकेश सिंह के पास कोई वेपन वगैरह कुछ भी नहीं है। सोल इवान की तरफ देखेंगे, सोल इवान के पास एक बाइजन मिली है और इनके पास एक शॉटगन है। T two disconnect I W, T two disconnect I W Ali को यहाँ पे नॉक करेंगे और हाँ टोपाई को लेना ये बढ़िया था भाई, आगे जानते ना खेलने का भाई बंगाली भाई हमारे बंगाल। और गाड़ी को जाओ, गाड़ी को जाओ, बहुत बढ़िया है। और जजा काजी को लेकर जाते हुए बी आर असलम और बी आर असलम की टीम, टीम भाई प्लीज़ भाई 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 मेरे भाई मेरे भाई प्लीज़ अपना ऑल चैट बंद करके बात करो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से स्ट्रेटजी बनाओ बात करो। अबे भाई यार क्या भाई भाई प्लीज़, उत्कर्ष किंग का टीम है क्या ब्रो? क्या भाई ऐसा मत करो प्लीज़ यार, बंद हो गया ये भाई। और डार्क राइडर टीम नंबर फिफ्टीन, अबे चुप भाई, क्या भाई बंद करके बात करना रे भाई, कौन है रे भाई शॉट करना? हाँ तो उतरना क्यों, मिलिट्री बेस पे उतर जा, गन मिल जाएगा तेरे को भाई। ऑल चैट ऑन कितना बार, कितना बार बोला है भाई, ऑल ऑफ करके बात कर, क्या करो, प्रॉब्लम होता है हम लोगों को, समझते नहीं यार तुम लोग। किसका टीम है भाई ये, किसका प्लेयर है?
और यहाँ पे 64 बीट ओडिन यहाँ पे डाउन करेंगे एक प्लेयर को, स्टाइलिश देवो को। और इनके पास अभी एक प्लेयर है, ये यहाँ पे उस साइड में विजर्ड डाउन करेंगे। विजर्ड यहाँ पे थर्ड पार्टी करते हुए टीम नंबर फोर गोची की टीम टीम एलएलएस आ चुकी है इधर। और इधर विजर्ड को इजीली डाउन कर, विजर्ड इजीली डाउन करेंगे। अबे भाई ये बंद ये बंदा मैं पहचान गया, ये कौन है? अबे भाई यार, हाँ ये टीम नंबर फाइव है, टीम नंबर फाइव है भाई। भाई प्लीज़ भाई बंद करके बात कर। डेड गोल यहाँ पे डिप्टीकार्डो को फिनिश कर देंगे इसी के साथ। डिप्टीकार्डो को नॉक फिनिश कर चुके हैं डेड गोल। और यसना पोलियाना पे ये बार इधर खून का मामला चालू हो चुका है। तो डेल्टा राजू यहाँ पे अपना डी पी ट्वेंटी एट लेके बैठे shield tracks, delta Raju and Deep डिगार्डो को शायद ऑफ गार्ड पाया गया था। इधर सामने है, इधर एम पी फोर्टी फाइव से शील्ड ट्रैक्स शॉट्स लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दीप डिगार्डो इनका आई जी एल यहाँ आई जी एल यहाँ पे अपना आई जी एल को खो चुके हैं हमारे टीम घातक और बीआर थंडरस्टॉर्म की टीम दीप डिगार्डो का। और डेल्टा राजू एक प्लेयर को डाउन करेंगे और देखेंगे अभी कैसे ये लोग आगे बढ़ते हैं। डेल्टा राजू के पास चलेंगे हम लोग। डेल्टा राजू ये लोग यासना पोलियाना पे फाइट्स ले निकाल रहे ले रहे हैं। अबे भाई तुम लोग क्या भाई, मैं एक बात समझता नहीं, ऑल क्यों नहीं ऑफ करके रखते रे भाई मेरे भाई, थत गुस्सा आ जाता है यार। जितना दिन देखो एक ना एक बंदा वॉल पे बकबक करता रहता है। क्या ये कर चुके हैं इधर। और फाइट्स चलता हुआ श्रीलेला के पास चलेंगे। श्रीलेला यहाँ पे प्रोन प्रोन डाउन है, पीछे से आया हमारे मोबाइल लेजेंड्स की टीम आ चुकी है। श्रीलेला के पास कुछ खास लूट है तो नहीं, लेकिन देखेंगे कैसे ये रोकते हैं रोकते हैं। श्रीलेला को डाउन कर देंगे बियर थंडरस्टॉर्म के द्वारा। शील्ड ट्रैक्स यहाँ पे रिवाइव हो चुके हैं। यहाँ पे बियर थंडरस्टॉर्म रश कर चुके हैं अंदर, श्रीलेला को डाउन कर चुके हैं। शील्ड ट्रैक्स, शील्ड ट्रैक्स के ऊपर और डेल्टा राजू सामने आ चुके हैं इनके। शील्ड ट्रैक्स इनको शायद डाउन कर, बियर थंडरस्टॉर्म को डाउन करते हुए शील्ड ट्रैक्स, लेकिन इनके ऊपर भी कवर फायर आता हुआ बाउंटी हंटर का। और इसके साथ ओए लास्ट किल ओए psycho OP, psycho OP, psycho OP इधर लेके गए हैं लास्ट किल। और साइको ओपी किस टीम के हैं भाई? साइको ओपी, साइको ओपी जी बी आर असलम के टीम के हैं साइको ओपी। ये लास्ट किल यहाँ पे थर्ड पार्टी का इजी किल निकाल के लेके गए हैं आराम से। और अभी भी तीन टीम बची हुई है यसना पोलियाना पे और डब्ल्यू एल डाकू को डाउन कर दिया गया गोची हागीमारो के द्वारा। डब्ल्यू एल डाकू किधर है? गोची हागीमारो टीम नंबर फोर में भी यहाँ पे घमासान फाइट चलता हुआ bounty team mobile legends versus team B R की टीम का, और डेड गोल को डाउन कर दिया गया है। अभी एफ पतंजलि राम बाबा रामदेव शॉट्स लेते हुए इधर पतंजलि भाई डाउन शॉट्स लेते हुए और B R thunderstorm heart divine को डाउन करते हुए ट्रायंगल और फाइट चलता हुआ इधर इसके सूरज आ चुके हैं, इसके सूरज आगे बढ़ते हुए उन पर भी शॉट्स आ रहे हैं, लेकिन इसके सूरज को भी डाउन कर दिया गया, पतंजलि ने डाउन कर दिया इधर। और यहाँ पे काफ़ी एसके मुन्ना ने डाउन किया पतंजलि को इधर, काफ़ी दिक्कत भरा शॉट्स इधर हार्ट स्मिथ बैठे हुए हैं उधर और बी आर थंडरस्टॉर्म को फिनिश। इसके साथ हमारे मोबाइल लेजेंड्स की टीम एलिमिनेट हो चुकी है इस गेम से। काफ़ी दुख भरा एलिमिनेशन देखने को मिला हम लोगों को इस मैच से। हमारे मोबाइल लेजेंड्स की टीम को अभी भी दो टीम यासना पोलियाना पे बची हुई है और पहला जोन क्लोजिंग करता हुआ B R Aslam B R Aslam को किसने फिनिश कर दिया भाई चांस में से? विजर्ड यहाँ पे डाउन हो चुका है टीआरजेड के हैजर्ड के द्वारा। विजर्ड नॉक फिनिश हो जाएंगे टीआरजेड के हैजर्ड यहाँ पे अपना पहला किल निकालते हुए, अपनी टीम के लिए पहला किल निकालते हुए इस गेम का। और इन लोगों का फाइट किधर चल रहा है देखना पड़ेगा। हाँ, फार्म के सामने इनका फाइट चल रहा है। कुछ तीन प्लेयर नॉक पड़े हुए, लास्ट प्लेयर बचा हुआ है T S T T R Z hazard और अपना उसी से शॉट्स ले रहा है, लेकिन स्कारफेस आएगा अंदर से और इनको ये स्कारफेस को भी फिनिश ऑफ कर देंगे। इसके साथ अपने सब प्लेयर्स को रिवाइव कर देंगे। काफ़ी ओपी गेम प्ले भाई हैजर्ड, ये प्लेयर पहले भी अपना मतलब काफ़ी प्यारा प्यारा परफॉर्मेंस दिखा चुका है, तो आज भी। और यह हमारे स्टबर्न एलाइट के टीम जो आज पहली बार हमारे कस्टम पे खेलते आए, खेलने के लिए आए, तो वेलकम है भाई लोग सब। टीम स्टबर्न एलाइट आप लोगों का मतलब स्वागत है इधर, और TEAM SHÍELD अपना स्वागत करती है और I hope कुछ अच्छा परफॉर्मेंस निकल के आएगा ये लोग। तो अगर आप लोगों को मतलब कस्टम्स वगैरह खेलने तो स्टबर्न गेमिंग का चैनल आप लोग देख सकते हो यूट्यूब पे। स्टबर्न गेमिंग को लाइक करो, सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दो। ये लोग भी कस्टम्स करते हैं, बहुत अच्छा अच्छा टीम्स वहाँ पे खेलने आती है, हम लोग भी पहले खेल चुके हैं उधर। तो और यहाँ पे स्टबर्न के स्नेक आए, एक स्मोक डाल के अपना विजन ब्लॉक करना चाहते हैं टीम ओपोनेंट्स का। यहाँ पे शायद कुछ क्रेट को लूटना चाहेंगे। पोचिनकी पे ये लोग हैं, पोचिनकी पे हमारे अल्फा टीम अल्फा है अभी दो प्लेयर से, और इधर स्टबर्न के चारों प्लेयर जिंदा हैं फिलहाल, तो कोई टेंशन का बात है नहीं। पिंग 960 एमएस की टीम के पास चलेंगे ये लोग है हमारे मिलिट्री बेस के ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं, लेकिन इनके पास कोई व्हीकल नहीं है। Team number team number ten and fourteen, team number sorry ten नहीं है, team number fourteen and twenty, team number fourteen and Guddu GB की team and team number twenty twenty की टीम है जॉर्जोपुल सिटी पे गुड्डू जीबी की स्नेक आई अल्फा वेनम को डाउन कर चुके हैं। तो यहाँ पे फाइट शुरू हो चुका है पोचिनकी पे। स्टबर्न स्नेक आई और एक प्लेयर को डाउन, ये लोग रश करना चाहेंगे प्लेयर्स के ऊपर, और पंडा यार बचे हुए उनको भी डाउन कर दिया गया। इसी के साथ टीम अल्फा एलिमिनेट हो चुके इस गेम से। स्टबर्न एलाइट अपना पहला मतलब मैच में पहला स्क्वाड वाइप कर चुके हैं, पोचिनकी पे अपना हक जमा चुके पूरा। और यहाँ पे जोन पूरा सेंट्रलाइज जोन बनता हुआ पोचिनकी पूरा मिडिल ऑफ द जोन पे है। और हमारे ब्लैक सोल काला भाई की टीम किधर है थोड़ा देखना, देखेंगे हम लोग। काला भाई और W L M G W L M G Ultron बचे हुए ये लोग शायद एयर ड्रॉप के लिए जा रहे हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं। जी हाँ एयर ड्रॉप के लिए शायद जा रहे हैं, इनको लूटना काफ़ी पसंद है। तो चलिए हम लोग देखते हैं जॉर्डन की टीम के W D Sharop hunter king legendary hot Jordan ये लोग जॉर्जोपुल सिटी आराम से लूट कर काफ़ी सेफ़ पैंथर आज आजमाया है इन्होंने। तो शायद होल्ड करके खेलेंगे लास्ट में, क्योंकि इनको रिज़ल्ट मिला है लास्ट में, लेकिन तो अर्ली फाइट्स में एंगेज होके ये लोग एलिमिनेट हो जाते हैं, ले तो एलिमिनेट कर देते हैं पहला टीम को। अभी ये घर तो फ़िलहाल काफ़ी सेफ़ है इनके लिए, यहाँ पे ये लोग होल्ड आराम से कर सकते हैं बहुत टाइम के लिए, कोई दिक्कत का बात है नहीं। लेकिन ये लोग पोचिंकी का साइड पे नहीं यहाँ पे होल्ड करेंगे, लेकिन एक ही चारों, एक ही गाड़ी पे चारों प्लेयर थे। टीम नंबर टेन इधर ब्रिज से आराम से क्रॉस करती है, इनको कोई दिक्कत देने का। और टीम नंबर फोर्टीन गुड्डू जी की टीम आई हुई है। गुड्डू जी की टीम आ रही है जॉर्जोपुल से। जॉर्जोपुल पे तो फ़िलहाल कोई है नहीं, अभी जॉर्जोपुल लूट करके चले गए हैं वो लोग। और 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 क्या ही बताऊँ, फोर्टी थ्री प्लेयर्स बचे अभी भी। आप लोग जैसे कि मुझे थोड़ा दिखा इधर कुछ गड़बड़ है हमारे यासना पोलियाना में। दयाल बाबा के पास चलेंगे। दयाल बाबा किधर है? दयाल बाबा आराम से अपना जगह होल्ड कर रहे हैं। और ये प्लेयर का तो आप सब पहचाने गए। शील्ड नाजू को एम टू फोर मिल चुका है आज। आज काफ़ी स्नाइपिंग्स देखने को मिलेगा हम लोगों को। काफ़ी खून उबलता हुआ शॉट शील्ड नाजू के स्नाइपर से निकलेगा शायद आज। और शील्ड अमान, शील्ड वायरस से काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है मेरे हिसाब से। काफ़ी टीम कोविड काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस निकाल चुकी है पहले भी, तो आज भी इन से कुछ अच्छा हम लोग एक्सपेक्ट ज़रूर कर सकते हैं। फाइट होने का चांसेस किधर है, उधर चलते हैं हम लोग डायरेक्ट। रोजोक पे जीरो सेवन की टीम होल्ड करके बैठी हुई है। तेरह टीमें बची हुई है, फोर्टी थ्री प्लेयर्स बचे हुए हैं। यहाँ पे हार्ट स्मिथ बी आर की टीम नहीं, उनकी टीम ही है, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं इधर। B R team number twelve, team number twelve आराम से यासना पोलियान से अपना रोटेशन डालती हुई, क्या यहाँ पे रोटेशन पे आ जाएंगे? नहीं, या वो लोग rotation, team number twelve rotation डाल चुकी है और टीम नंबर थ्री अपने आप में कुछ सेटिंग कर रही है। लोग, इन लोगों को भी निकलना है जोन के लिए। अभी डार्क राइडर अपने टीम नंबर फिफ्टीन के डार्क राइडर अकेला बचे हुए हैं अपने टीम के लिए और इनको जोन पे जाना है, लेकिन जोन पे जाना इनके लिए काफ़ी मतलब दिक्कत भरा हो सकता है, क्योंकि टीआरजेड की टीम इनका पूरा आराम से इनका वेट कर रही है। और हमारे एयर ड्रॉप आ चुकी है और एक तो उस पर थोड़ा ध्यान देंगे हम लोग एयर ड्रॉप पे। तो चलिए देखते हैं एयर ड्रॉप पे। ये एयर ड्रॉप लूट हो चुके हैं, लेकिन एक बात मुझे समझ में नहीं आया, एम के फोर्टीन किसने नहीं उठाया भाई? ये ये इस गन को कोई कैसे देखते हैं, कौन है भाई इधर आसपास भाई? ये ये उठाना चाहिए था यार। एम के फोर्टीन कोई कैसे छोड़ सकता है यार? ये गलत हुआ, बहुत ज़्यादा गलत हुआ।
तो इधर और एक एयर ड्रॉप है हमारे, और फ्लेयर मंगवाया है किसी ने। फ्लेयर मंगवाया था ब्रो, था। देखते हैं किधर है। हाँ जी, समझ गया, इधर है हमारे फ्लेयर फ्लेयर ड्रॉप। अपना प्राइवेट ड्रॉप मंगवाया था, उसको लूट वूट के चले, लेकिन वो मुझे एक चीज़ अच्छा नहीं लगा यार, वो जो एम के फोर्टीन है ना, वो छोड़ना नहीं था भाई। जैसे कि डार्क राइडर इधर चुपचाप बैठे हुए अपना ए के एम हाथ में लेके इनको जोन पे एंट्री मारना है। सामने टी आर जेड के अगर राइट से जाएँगे तो टी आर जेड से बहुत ज़्यादा इनको मतलब प्यारा प्यारा शॉट्स पड़ने वाला है और खून काफ़ी निकलने वाला है इनका। तो स्टबर्न का स्टबर्न का फाइट हो चुका है ग्लॉक हंटर के द्वारा। ग्लॉक और स्टबर्न का फाइट चल रहा है। टीम नंबर नाइन के पास चलना चाहेंगे। स्नेक आए और एक किल निकाल चुके हैं, तीन किल हो चुका है। और ये लोग शायद ग्लॉक की टीम को भी आराम से गाड़ी से उतर के पूरा गाड़ी ब्लास्ट करके इनका चारों किल अपने नाम का आठ किल हो चुके हैं स्टबर्न के टीम के। और ये लोग अपना डोमिनेशन शुरू कर चुके हैं। बारह टीम उनतालीस प्लेयर अपना सेकेंड जोन क्लोजिंग करता हुआ इधर सभी सत्रह मिनट हो चुके हैं इस मैच के। और, और क्या कहना है? एम टू फोर नाइन ये लोग ड्रॉप लूट के आए थे हमारे ग्लॉक की टीम। तो और इधर जोन है काफ़ी बड़ा शिफ्ट मारता हुआ काफ़ी टीम से। अभी ज़ीरो सेवन की टीम सॉरी टीम सेवन नहीं, टीम ज़ीरो सेवन नहीं, seven, team seven, team Guddu GB की टीम के पास चलते हैं। गुड्डू जीबी की टीम के पास एक एयर ड्रॉप आ चुके हैं। ये लोग देखते हैं एयर ड्रॉप से क्या क्या उठाते हैं। गुड्डू जीबी की टीम के पास एक एयर ड्रॉप तो आ चुकी है, नहीं फ्लेयर मिला था इन लोगों को शायद। जॉर्जोपोल के पास इन लोगों ने शायद फ्लेयर चलाया था। नहीं, फ्लेयर ड्रॉप लूटने ही जा रहे हैं। फ्लेयर अपना, हाँ, इन लोगों का फ्लेयर आ चुका है। और फ्लेयर पे एम टू फोर नाइन और एम के फोर्टीन है। यहाँ या काफ़ी दो दो फ्लेयर मंगा चुके हैं ये लोग। इधर काफ़ी ए डब्ल्यू एम एम दो एम टू फोर नाइन एक ए डब्ल्यू और इधर टीम नंबर सिक्सटीन आ चुकी है इनको दिक्कत देने के लिए। ये लोग रेट आ चुके हैं इधर। लेकिन गुड्डू जीबी की टीम अगर ये सब मतलब जो वेपन्स है वो अगर यूज़ कर सकेगी इधर तो बहुत ही आ, मतलब घातक साबित हो सकता है ये सब। और कार 98 लेके सुपर हॉट फायर इधर इन लोगों का वेट करेंगे आराम से, इनका गेट इधर उनको रोक के रख सकते हैं काफ़ी देर तक। लेकिन अभी शॉट्स नहीं लेना चाहते super hot fire. Guddu GB की टीम काफ़ी अच्छा स्ट्रेटेजी अपनाती है भाई, हमेशा हम लोग देख रहे हैं ये लोग फर्स्ट में कोई फाइट नहीं दे लेते आराम से। टी टू डिस्कनेक्ट का फाइट हो चुका है इधर, तो चलते हैं टी टू डिस्कनेक्ट के पास। डिस्कनेक्ट भाई आप खुद कभी डिस्कनेक्ट मत हो जाना। का शॉर्ट्स एक्सचेंज होना शुरू हो चुका है। अलमास टीम नंबर टेन के अलमास ईगल अलमास शॉर्ट्स ले रहे हैं। Team seven team nine nine sixty M S की टीम और इधर साइड से team sixteen I mean team team sixteen इधर है, टीम सेवन इनका जो नाम है टीम सेवन तो इधर तीन टीम इधर आ चुकी है, इधर फाइट और इधर डाउन करते सुपर हॉट फायर ईगल अलमास को काफ़ी प्यारा शॉट देखने को मिला, लेकिन इधर किल शायद कोई और लेके जाएगा हमारा। तो गुड्डू जीबी की टीम भी शॉट्स ले रही है, गुड्डू जीबी की टीम शॉट नहीं, अरुण इधर बंदूकबाज के पास ए डब्ल्यू एम आ चुका ये ये वो ईगल अलमास का किल कंफर्म करेंगे। टीम नंबर टेन इधर आके पी एम सेवन एक्स ये लोग शायद फंस चुके हैं, इधर निकलने काफ़ी मुश्किल है, लेकिन इन लोगों को जोन पे भी एंट्री लेना है। टीम टू डिस्कनेक्ट अभी भी जोन के बाहर, टीम नंबर फिफ्टीन जोन के बाहर। टीम नंबर एटीन दयाल बाबा की टीम जोन से जो, जोन के बाहर दयाल बाबा की टीम पे नज़र डालेंगे। दयाल बाबा की टीम में रोटेशन डाल चुकी है और दयाल बाबा की टीम जोन पे एंट्री मारना चाहेगी। अभी जोन पे घुस चुके हैं दयाल बाबा अपने टीममेट को लेके, शायद वाटर सिटी के पास कहीं जाके होल्ड करेंगे, तो ये काफ़ी अच्छा स्ट्रेटेजी हो सकता है, क्योंकि वाटर सिटी पे फ़िलहाल तो कोई है नहीं, आराम से जाके वाटर सिटी के कंपाउंड्स ये लोग अपने नाम कर सकते हैं और काफ़ी समय यहाँ पे स्पेंड कर सकते हैं। अगर जोन कोई हार्ड शिफ्ट ना मारे, अभी तो हार्ड शिफ्ट मारने का चांसेस काफ़ी कम लग रहा है मुझे फ़िलहाल, लेकिन देखना चाहेंगे हम लोग कि कितना टाइम पे। लेकिन यहाँ पे काफ़ी क्लस्टर बनना शुरू हो चुका है। टीम नंबर फोर्टीन अभी कैसे निकलती है ये मैं देखना चाहूँगा। टीम नंबर फोर्टीन को उधर से निकलना काफ़ी काफ़ी मुश्किल हो चुका है, लेकिन टीम नंबर फोर्टीन इधर गाड़ी से उतर चुकी है। टीम नंबर टेन साइड पे है, गुड्डू जी भी आगे बढ़ चुके हैं। शॉर्ट से super hot fire Nexus PK को कार 98 से डाउन करेंगे। नेक्सस पीके यहाँ पे दिक्कत में आते बंद नेक्सस पीके को एक्सटीएम जूम अपने डीपी 28 के द्वारा फिनिश करेंगे। फाइट यहाँ पे काफी जमा हुआ लग रहा है। सुपर हॉट फायर शॉट्स ले रहे हैं, सिंगल टैप्स यूज कर रहे हैं अपना एम फोर वन सिक्स का, और जीरो टीम सेवन के एरर अपना जोन पे जगह बनाने के लिए निकल चुके हैं। जीरो टीम सेवन के स्लेयर भी आगे बढ़ चुके हैं, इनका स्ट्रेटेजी काफ़ी बढ़िया रहा है मतलब इतना दिन से। लेकिन गुड्डू जी भी का टीम यहाँ पे फ्लेयर लूट के निकल जाना चाहिए था इन लोगों को, ये लोग काफ़ी लेट कर चुके अभी ए डब्ल्यू एम लेके है बंदूकबाज के पास, लेकिन एम के फोर्टीन यहाँ पे सामने से टीम आती हुई और नहीं अरुण उनके टीममेट ही आए हैं, तो अभी मेरे हिसाब से उन लोगों ने लिए जोन पे तो घुस चुके हैं, लेकिन यहाँ पे रहना खतरे से खाली नहीं है उनके लिए। हमारे लेजेंडरी हॉट की टीम भी काफ़ी बढ़िया जगह ले चुकी है अभी तक, और ये लोग आज कुछ अलग मतलब दिशा लेके आए हैं। गन क्या क्या है भाई इनके पास, तो देखना चाहेंगे। हंटर किंग जो लड़कियों का ड्रेस लगा के खेलते हैं, और अभी फ़िलहाल अपना सेफ गेम चालू रखेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि और यहाँ पे जोन पूरा लेफ्ट शिफ्ट मारती हुई टीम नंबर किसको सपोर्ट, टीम नंबर 14 को सपोर्ट कर रही है पूरा जोन इधर, सब टीम को जोन पे जाना है एक्सेप्ट टीम नंबर 14। अभी फाइव टीम नंबर 10 भी जोन के काफ़ी सामने है, लेकिन यहाँ पे रोटेशन डाल चुके हैं टीम नंबर टीम नंबर 20 शायद, हाँ टीम नंबर 20। अभी 11 टीम बची है, 35 प्लेयर बचे हुए इस जोन पे, तो फाइट काफ़ी खतरनाक एकदम आकर्षक फाइट देखने को। बंदूकबाज शॉट्स ले रहे हैं, गुड्डू जी भी बंदूकबाज के पास एडब्ल्यू में है। टीम नंबर 10 को ये लोग स्पॉट को आने दें, लेकिन गुड्डू जी भी की टीम यहाँ पे बैक स्टेप जरूर होने का चांसेस इनको है, लेकिन जो जो हिल यहाँ पे ये लोग लेके बैठे थे, लेकिन इनका कोई काम नहीं आने वाला, क्योंकि वो हिल का थोड़ा कुछ ही पार्ट जोन पे आया है। इधर ब्लैक सोल के शील्ड अमन के टीम के साथ ब्लैक सोल की टीम का फाइट हो चुका है बीटी और लेकिन B T G T two disconnect यहाँ पे W L M G Ultron और यहाँ पे हंटर किंग के साथ फाइट हो चुका है स्टाबोर्न के स्नेक आई का। तो देखेंगे कि कैसे ये लोग फाइट्स निकालते हैं। हंटर हंटर के और यहाँ पे एम टू फोर नाइन चलाते हुए स्टाबोर्न के स्नेक हंटर किंग रिवाइव हो चुके हैं। और जॉर्डन ओंडर हंटर किंग फिर से, और जॉर्डन ओंडर भी नॉक लेजेंडरी ऑड के पास आता है। ये वन बी फोर स्पेशलिस्ट है इनका। क्या यहाँ पे आज फिर से एक वन बी फोर निकाल पाएगा? एक प्लेयर शायद निकालने ही यहाँ पे स्टाबोर्न के सामने ये लोग टिक नहीं पाएँगे और अपना सब किल उनके पास दे बैठेंगे। तो यहाँ पे काफ़ी निराशाजनक प्रदर्शन हम लोगों को देखने को मिला टीम किल और डाई से आज। और मुन्ना, इसके मुन्ना की टीम आ चुकी है रुइंस के जो मतलब कंपाउंड ही कह सकते हैं हम लोग। कंपाउंड्स तो है नहीं, लेकिन फिर भी जो एरिया है रुइंस के एरिया पे ये लोग आ चुके हैं। और धीरे धीरे सब टीम रोटेशन डालती हुई और टी टू डिस्कनेक्ट की टीम एक अलग जगह लेके बैठी हुई है। रुइंस पे अपना कब्जा जमाने के लिए आ चुके हैं। टीम नौ टीम बची हुई है और टीम एक्सटीएम जूम के ऊपर शायद शॉट्स लेने की कोशिश शील मुन्ना मुन्ना और P M S seven X के ऊपर स्प्रे कर रहे हैं इसके सूरज, लेकिन यहाँ पे शॉट्स कनेक्ट नहीं हो पाया इनका। अभी प्रोन डाउन होकर शॉट्स लेने के, लेकिन फिर भी कुछ खास डैमेज नहीं दे पाए इनको। और यहाँ पे स्टबर्न स्नेक आई अरुण एरन को डाउन कर चुके स्टबर्न स्नेक आई यहाँ पे कुछ अलग गेम दिखाते हुए हम लोग को स्टबर्न स्नेक अभी तक पाँच के निकाल चुके गुड्डू जी की टीम के ऊपर रश कर चुके हैं। नौ टीम अट्ठाईस प्लेयर इधर पीछे मैंने पहले ही बोल रहा था बैक स्टेप हो सकते हैं यहाँ पे गुड्डू जीबी की टीम अभी सिर्फ़ गुड्डू जीबी बचा हुआ है अपने टीम लेकिन स्नेक स्टबर्न स्नेक एक अलग एंगल क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं अपने लिए। और देखेंगे गुड्डू जी भी कैसे अपने टीममेट को इस सिचुएशन से बचा के लाते हैं। गुड्डू जीबी की टीम काफ़ी दिक्कत में आती हुई इधर गुड्डू जी भी क्या, गुड्डू जी भी डाउन हो चुके हैं, गुड्डू जी भी फिनिश भी हो जाएँगे। Stubborn snake eye is on a roll right now player सात आठ किल निकाल चुका है अभी तक और अभी रुकने का नाम नहीं ले रहा है तो इस प्लेयर का नाम तो लेना पड़ेगा हम लोगों को। स्टबर्न स्नेक आए अभी तक पाँच किल और स्टबर्न ड्यूक के पास है चार किल स्टबर्न दानव के पास है तेरे दानव रूप ले चुका है, ये सच में प्लेयर दानव जैसा ही खेल रहा है। और team number sixteen team number sixteen आती हुई इधर team team zero seven team seven के साथ इधर टीम स्टबर्न का फाइट चलता हुआ स्टबर्न के प्लेयर्स थोड़ा स्प्लिट है, यहाँ पे शॉट्स ले सुपर हॉट फायर स्टबर्न स्नेक आई को डाउन कर स्टबर्न ड्यूक को डाउन करेंगे इधर, लेकिन काफ़ी प्यारा कवर है इनके पास, लेकिन अभी कोई कवर कितना काम आएगा ये काफ़ी काफ़ी दिक्कत भरा बात है। यहाँ पे शायद रश करने की कोशिश कर रहे हैं इन पे, लेकिन शॉट्स एक्सचेंज पहले से होना शुरू हो चुका है। यहाँ पे सुपर हॉट फायर बंदूकबाज स्टबर्न स्नेक आई को यहाँ पे बैक स्टेप कर रहे हैं अपना एडब्ल्यू के द्वारा और सुपर हॉट फायर शॉट्स ले रहे सुपर हॉट फायर स्टबर्न दानव को भी डाउन कर चुके हैं। अभी स्टबर्न की टीम यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगी इस गेम से। ये काफ़ी मतलब दिक्कत भरा था, लेकिन हम लोग क्या कह सकते हैं। दयाल बाबा दयाल बाबा की टीम पे नज़र डालेंगे। दयाल बाबा की टीम अभी सर्वाइव कर रहे हैं, लेकिन इन पे भी काफ़ी शॉट्स आ रहे हैं मुन्ना की टीम से। तो ये लोग सर्वाइव तो कर जाएँगे इधर से, लेकिन काफ़ी दिक्कत भरा दिक्कत देख के जाएगा आगे। शील्ड अमन यहाँ पे अपना गाड़ी सेव, अपने व्हीकल सेव करते हुए दयाल बाबा इनको आगे लेके जाते हुए शील्ड नजू क्या कर रहे हैं देखता है, देखना पड़ेगा। अमन के पास एक किल आ चुका, शील्ड नजू क्या यहाँ पे एम टू फोर का, एम ट्वेंटी फोर का कमाल दिखा पाएंगे? अरुण यहाँ पे लेके जाएंगे टी आर जेड के एक प्ले ओमेगा को, और यहाँ पे अरुण प्रोन डाउन होके अपना एम टू फोर नाइन चलाते हुए जो अगर अच्छे से चला लेते तो यहाँ पे सामने एक एयर ड्रॉप है, वो जिनके पास ग्रोजा है, ओमेगा ओपी शायद ड्रॉप लूटने गए थे और इनको यहाँ पे डाउन कर दिया गया काफ़ी मतलब। और यहाँ पे ग्रेनेड थ्रो करते हुए अरुण, लेकिन काफ़ी सामने गिर चुका है ये ग्रेनेड उनका। और टी आर जेड की टीम इधर पी एम सेवन एक्स भी पीछे है, तो आठ टीम बाईस प्लेयर बचे, जीरो सेवन के क्रंच डार्क रेड को फिनिश करेंगे, लेकिन दयाल बाबा की टीम अभी तक सर्वाइव करे। शील्ड नजू और दयाल बाबा एक साथ मिलके जोन पे एंट्री मारने की कोशिश करे। Team zero seven, team seven है इधर, और ये लोग पूरा लेफ्ट होके रोटेशन मारना चाहते हैं अभी, और इनका ये स्ट्रेटेजी काफ़ी बढ़िया रहा है क्योंकि उधर कोई टीम है नहीं, अगर उधर से रोटेशन मार जाएंगे तो अपने आप को सेव भी कर लेंगे ये लोग। तो ये काफ़ी बढ़िया स्ट्रेटेजी दिख रहा है मुझे। टी आर जेड के हैजर्ड डाउन कर चुके हैं बंदूकबाज को, और टी आर जेड के हैजर्ड दो किल अपने D P, D P twenty eight with six X Arun को स्पॉट कर चुका है। अगर अच्छा ग्रेनेड यहाँ पे फेंकते हैं और क्रंच और एक अरुण को नॉक कर दिया गया, लेकिन अभी शायद अरुण को फिनिश भी करेंगे। क्रंच यहाँ पे ओनिक्स साइकोपी को लेके जाएंगे, बीटीजी बिग बॉस को प्ले जोन लेके जाता हुआ अरुण यहाँ पे शॉट्स ले रहे हैं, लेकिन अरुण को कोई टेंशन है नहीं, वो आराम से और एक किल निकल। लेकिन यहाँ पे अरुण का बहुत ही प्यारा शॉट आता हुआ हैजर्ड के ऊपर। ये प्लेयर अकेला खेल रहा है, अकेला किल्स नॉक्स निकाल रहा है, किल्स निकाल रहा है। ये प्लेयर कुछ अलग ही रूप में नजर। टी आर जेड का टीम पे नजर थोड़ा डालेंगे ये लोग के शायद दो प्लेयर नॉकडाउन है, ओमेगा एंड are to के बचे हुए हैं, रिवाइवल मिल रहा है उनके प्लेयर्स को। दयाल बाबा गाड़ी का कवर बना चुके हैं, लेकिन इनके जोन इनको फेवर नहीं कर रहा है। अगर इनको टी आर जेड को ये लोग उड़ा पाते हैं तो आराम से ये लोग जोन, जोन पे एंट्री ले सकते हैं, लेकिन स्मोक करके फिलहाल और अरुण को यहाँ पे फिनिश कर दिया जाएगा ओमेगा के द्वारा। चार टीम तेरह प्लेयर बचे हुए हैं, जोन काफ़ी श्रिंक होता जा रहा है और यहाँ पे जोन और एक शिफ्ट मारता हुआ थोड़ा थोड़ा टीम नंबर एटीन के दो प्लेयर जोन पे है, लेकिन दो प्लेयर जोन पे नहीं है। यहाँ पे गाड़ी का गाड़ी अपने कवर पे लाते हुए और उन पे शॉट्स काफ़ी आ रहे हैं। शील्ड नजू को लेके क्या यहाँ पे जोन पे, जोन पे जा पाएंगे दयाल बाबा? और एसके सूरज को डाउन कर दिया गया। यहाँ पे पिंक नाइन सिक्सटी एम एट की टीम से भी शॉट्स आता हुआ हार्ट स्मिथ यहाँ पे बैठे हुए हैं और यहाँ पे दयाल बाबा अपना गाड़ी कवर पे लगाएंगे, काफ़ी प्यार, लेकिन काफ़ी शॉट्स आ रहा है पीछे से पी सेवन एक्स के द्वारा। यहाँ पे गाड़ी फोड़ देना चाहिए मेरे हिसाब से, तो काफ़ी और भी बढ़िया कवर मिल जाएगा इनको। और शील्ड वायरस को टी आर जेड हज़ार ने अपना डी पी ट्वेंटी एट के द्वारा डाउन कर दिया है। शील्ड वायरस क्या यहाँ पे बच पाएंगे, क्या यहाँ पे रिवाइवल मिल पाएगा? लेकिन शिवाय शील्ड वायरस फिनिश ऑफ हो चुके हैं। शील्ड अमन के पास चलेंगे।
Ping nine sixty eight M S zone पे जाने की कोशिश कर रहे हैं। शील्ड अमन के पास हम लोग जाएँगे। भाई क्या भाई, क्या दिक्कत दे रहा है नेट आज। और पिंग 960 एम एस अपना जगह पे आ चुके हैं। और यहाँ पे लेकिन सामने इसके मुन्ना यहाँ पे डाउन कर देंगे इनको, इसके साथ इनका एलिमिनेशन हो चुका है। दयाल बाबा और शील्ड नजू अपने अभी भी ये ये दोनों की जोड़ी अभी तक सर्वाइव कर रही है। दस प्ले दस टीम चार टीम दस प्लेयर बचे हुए हैं। ये लोग अपना गाड़ी फोड़ने की कोशिश कर रहे हैं अभी तक जोन पे, लेकिन कुछ जोन इनका साथ दे नहीं रहा है। चार टीम दस प्लेयर हार्ट स्मिथ इधर एक अलग एंगल क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। दयाल बाबा की टीम के ऊपर शील्ड नजू पे शॉर्ट शील्ड नजू डाउन हो चुके हैं इधर। और शील्ड नजू को फिनिश भी करेंगे। हार्ट स्मिथ अलग एंगल बना के बैठे हुए हैं, लेकिन दयाल बाबा इनको अभी जोन पे जाना है। दयाल बाबा का जोन के काफ़ी करीब है इधर। ये अगर जोन पे अपना जगह बना लेते तो काफ़ी सब टीम को काफ़ी दिक्कत में डाल सकते हैं अभी। और ये पी एम सेवन एक्स इधर फिनिश हो जाएँगे हार्ट स्मिथ के mini fourteen with eight X काफ़ी अच्छा काम कर रही है आज। तो हार्ट स्मिथ काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। दो किल निकाल चुके हैं। इसके मुन्ना टी आर जेड शेडो को लेके जाते हुए एसके मुन्ना की टीम काफ़ी बढ़िया खेल रही है। इसके मुन्ना चार किल निकाल चुके लेकिन वो भी डाउन हो चुके हैं। अभी हार्ट स्मिथ के पास काफ़ी खराब सिचुएशन आ चुकी है दोनों प्लेयर्स को रिवाइव करना और खुद को भी आगे जोन पे जाना है। तो ये अगर सिचुएशन अगर ये ओवरटेक कर पाते हैं मतलब ओवरकम कर पाते हैं तो इन लोगों का चिकन काफ़ी अच्छा बन सकता है। लेकिन टी आर जेड की टीम पूरा सर्वाइव कर रही है। यहाँ पे थर्ड पार्टी का सिचुएशन है। थर्ड पार्टी का अगर यहाँ पे जोन सिचुएशन का अच्छा फ़ायदा उठा सकते हैं तो दयाल बाबा काफ़ी आगे जा सकते हैं, अपनी टीम को लेके जा सकते हैं और अपना बैकपैक शायद फेंक देंगे इधर और चुपचाप आगे बढ़ेंगे। इनको पता नहीं कि इधर भी प्लेयर बचा हुआ है। तो तीन टीम, आठ player S K versus T R Z versus Dayal Baba, team Covid. तो कौन लेके जाएगा आज ये chicken dinner? T R Z shadow के इधर कोई मतलब इनका ध्यान ही नहीं है, इन लोगों को कुछ मतलब ये लोग देख नहीं रहे इधर, लेकिन यहाँ पे शायद स्पॉट नहीं है, स्पॉट नहीं गए लोग स्मोक पे इन लोगों का ध्यान है। शॉट्स चालू हो चुके हैं, यहाँ पे देखेंगे हार्ट स्मिथ को टी आर जेड के हैजार्ड ने डाउन कर दिया इधर, और दयाल बाबा देखते हैं यहाँ पे फायर करेंगे कि नहीं, लेकिन लेकिन नहीं, यहाँ पे बैठे हुए हैं चुपचाप अपने टीममेट को लेके, और हैजार्ड और एक प्लेयर को, इसके सूरज को भी डाउन करेंगे, इसके मुन्ना अकेले बचे हुए हैं, अभी रिवाइव कर रहे हैं अपने प्लेयर्स को। जोन यहाँ पे कटता हुआ और हैजार्ड की टीम काफ़ी आगे, लेकिन दयाल बाबा भी थोड़ा थोड़ा करके आगे बढ़ने के, लेकिन यहाँ पे शायद उनको लास्ट में वन बी फोर ही करना पड़े, मुझे पता नहीं। आ, लेकिन शॉट्स ले रहे हैं दयाल बाबा कुछ, लेकिन हो नहीं पाया अभी तक, इनको शायद इजीली स्पॉट कर जाएंगे। लेकिन दयाल बाबा इधर जोन का डैमेज थोड़ा लेना पड़ेगा इनको ज़रूर। और यहाँ पे पूरा टी आर जेड की टीम इधर रश करती हुई इन पे क्या दिखा रहा है भाई ये, लेकिन दयाल बाबा को फिनिश करेंगे इधर, और इसके साथ मैच का बहुत ही बढ़िया chicken dinner, dominating chicken dinner लेके जाता हुआ टीम टी आर जेड और शील्ड भाई दयाल बाबा ने काफ़ी अच्छा मतलब अपना कंपोजर दिखाया, चुपचाप बैठे रहे, फायर नहीं किया, लेकिन लास्ट में फायर करना ही पड़ता क्योंकि एसके की टीम उधर डाउन हो चुकी थी। लेकिन एसके की टीम भी काफ़ी, मुन्ना की टीम काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आज दिखा गई। और X T M zoom P M S seven nine sixty M S team extreme जब इनका नाम है, ये लोग भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया इन्होंने। और अरुण का नाम मैं मेंशन करना चाहूँगा।
बहुत ही प्यारा गेम प्ले दिखाया इन्होंने। किल जो एक है, लेकिन गेम इनका एक अलग लेवल का था। एम टू फोर का जिस तरह से इन्होंने आ, मतलब इस्तेमाल किया तो वो काफ़ी बढ़िया रहा हम लोगों का हिसाब से। और किसका नाम? टीम सेवन काफ़ी अच्छा एलिमिनेट किया इन्होंने। टीम स्टबर्न एलाइट को जो भी थर्ड पार्टी का शिकार हुए थे स्टबर्न एलाइट लेकिन फिर भी अच्छा पुश देखने को मिला टीम सेवन का स्टबर्न एलाइट के स्नेक आई ड्यूक ठग ओपी एंड दानव चारों प्लेयर एकदम अलग लेवल का गेम खेल गए ये लोग। और बाकी सब प्लेयर ही काफ़ी अच्छा मतलब इनका एफर्ट्स था। तो जो भी है काफ़ी अच्छा मैच गया, काफ़ी फाइट्स देखने को मिला अच्छा अच्छा फाइट्स हम लोगों को देखे थर्ड पार्टी का भी यूज़ होते हुए देखा हम लोगों ने, काफ़ी अच्छा गन फाइट्स देखने को मिला। तो काफ़ी अच्छा रोटेशंस भी देखने मिले। तो इसके साथ आज का मैच यहाँ पे ख़त्म हो गया वे लोग। और आप लोग अगर अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। और कल मैं फिर से आऊँगा नया मैच के साथ, तब तक के लिए tata bye bye good night.